Friends, CA IPCC का आज ऑडिट का पेपर कंप्लीट हुआ है जनवरी 21 का, तो उसका फर्स्ट टाइम फर्स्ट चैनल पे रिव्यू मैं लेके आया हूँ आपके इस चैनल पे जिसका नाम है aapko Consult. Aapko Consult यूट्यूब चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। डिस्क्रिप्शन में आपको आपके एजुकेशनल पर्पज़ से रिलेटेड सारे टेलीग्राम चैनल मिलेंगे जिसमें आपके CA inter IPCC के सारे related doubts clearing, ABC analysis और डिफरेंट टाइप की स्ट्रेटजी कैसे आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है, सारे से रिलेटेड आपको लिंक मिल जाएंगे। आप डिस्क्रिप्शन में जाइएगा तो आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे, वहाँ पे आपको बेस्ट बुक्स मिल जाएंगी जिसे आप पढ़ सकते हैं, फाइनल की तैयारी कर सकते हैं अगर आपके पेपर्स अच्छे हुए हैं और अभी से तैयारी करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे सारे बुक्स के। तो चलिए पहले मैं CA IPCC का रिव्यू करूँगा ऑडिट का, और ये यूट्यूब पे पहला वीडियो होगा। और इससे पहले भी आप प्लेलिस्ट पे जाके इसके पहले भी जितने भी प्रीवियस आपके पेपर्स हुए हैं उसका आपको कंप्लीट डिटेल रिव्यू मिल जाएगा। आप प्लेलिस्ट में जाके चेक करिएगा, आपको jan 21 attempt में CA IPCC और INTER का एक प्लेलिस्ट मिलेगा, आप उसमें जाके देख सकते हैं। और नीचे आपको WEBSITE मिलेगी, आप WEBSITE पे कनेक्ट होके डिफरेंट टाइप के कोर्सेज कर सकते हैं और भी फीचर्स उसमें आने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं पेपर को। तो पहले पेपर में पार्ट सेकंड में जो कि 70 मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव है पेपर, उसमें से आप चेक करते हैं। चलिए इसमें यहाँ पे क्या है कि आपको शॉर्ट नोट्स में इनकरेक्ट और करेक्ट बताना है, तो मेरे साथ आप बताते जाइएगा कि कहाँ पे करेक्ट होगा इनकरेक्ट होगा। तो level of sampling risk that the auditor is willing to accept will not affect the sample size. जो लेवल है सैम्पलिंग रिस्क का, जो ऑडिटर खुद एक्सेप्ट करता है कि इतना होना चाहिए, क्या वो सैम्पल साइज़ को अफेक्ट करेगा? तो ये पार्शली करेक्ट और पार्शली इनकरेक्ट है। तो आपका क्या इसमें आपने आंसर लिखा था उसको विथ सैम्पलिंग रिस्क का जो ऐसे है उसके साथ आपको इसमें पुट ऑन करना था। और सेकंड में देख लेते हैं the area of cooperation between the statutory auditor and the internal auditor is limited. तो जो एरिया ऑफ कोऑपरेशन है क्या वो दोनों का लिमिटेड है, इंटरनल ऑडिटर का, क्योंकि इंटरनल ऑडिटर आपके कंपनी का इंटरनल डिपार्टमेंट का हो सकता है, तो वो उसको उतनी ज़्यादा उसके साथ उसके साथ कोऑर्डिनेशन करने को मैनेजमेंट मना कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे बताना था कि ये करेक्ट होगा कि इनकरेक्ट होगा। थर्ड में आपका ऐसे 315 से रिलेटेड था, ऊपर वाला भी ऐसे इंटरनल कंट्रोल से रिलेटेड ऑडिट वाला था। तो objective of the auditor is to identify and assess the risk of material misstatement whether due to fraud और एरर ओनली एट असर्शन। तो क्या ये सही है? तो आप ऐसे 315 में पढ़े होंगे कि ये असर्शन रिस्क पे एप्लीकेबल होगा कि नहीं, तो इसका आंसर यस होना चाहिए। There is an inverse relationship between the detection risk and the combined level of inherent and control risk, ये भी मेरे ख्याल से आई थिंक यस होगा। The company में distribute part of his profit during the two annual general meeting as a dividend, इसको आपको बताना था। तो इसी तरह के हैं आपके, और इसी तरह से आपका auditor has to report the matter specified in companies act, ये आपको बताना था। तो और ये है क्या, in case of acquisition of asset is an financial lease, क्योंकि ये रिव्यू है पेपर का, ANALYSIS है, ये एक सोल्यूशन या सजेस्टेड आंसर नहीं है कि आप ये कहें कि आपने इसमें सोल्यूशन नहीं बताया, सजेस्टेड आंसर नहीं बताया। जहाँ जहाँ जो छोटे छोटे क्वेश्चन है वहाँ पे मैं उसका आंसर बता दूंगा, ANALYSIS करके बता दूंगा, पेपर का लेवल कैसा है वो बता दूंगा। रिव्यू इसे कहते हैं, ANALYSIS इसे कहते हैं। आप ये एक्सपेक्ट मत करिए कि आपको इसमें आंसर मिलेगा, सजेस्टेड आंसर मिलेगा। तो आपको इस, अ, वीडियो को देखना है तो देखिए, नहीं तो स्किप करके आप चले जाइएगा। In case of acquisition of asset and financially, lease payment should be recognized as expenses in the statement of profit and loss account on the straight line basis over the lease term. तो क्या एस एल एम बेसिस पे हम स्टेटमेंट पी एन एल में चार्ज करते हैं फाइनेंशियल लीज और लीज पेमेंट को? ये आपको बताया था। शेड्यूल थ्री के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा हुआ था, नॉर्मल साइकिल क्या होनी चाहिए, क्या ये ड्यूरेशन ऑफ फिफ्टीन मंथ्स हो, होनी चाहिए कि ट्वेल्व मंथ्स होनी चाहिए, कि वो डिपेंड करता है उसके उस पर। चलिए ये देख लेते हैं। तो in a system audit explain how test checking approach assistant auditor to form his opinion. तो टेस्ट चेकिंग जो होती है आपको पता है कि जब प्रैक्टिकल लाइफ में भी आप अगर ऑडिट करेंगे तो टेस्ट चेकिंग का एक प्रोसेस होता है, उसको आप करेंगे तो उससे आपको पता चलेगा कि क्या ये, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए ये इसकी, अ, अप्रोच सही है कि नहीं। <clears throat> चलिए एक प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन लेते हैं। चार नंबर में पूछा था, mister R N associate chartered accountant stat auditor appoint हुआ था। Um, any four example of matter indicating to auditor about the non compliance with the laws. तो ये ऐसे ऐसे रिलेटेड था, rules and regulation, I think to two sixty five I think ऐसे है। तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन था जिसमें आपको चार बताने थे उसके कि नॉन कंप्लायंस पे क्या होता है। और ये था fraudulent financial reporting often involve investment override of the control that override the effectively illustrate three techniques which fraud can be committed by. तो फ्रॉड के टाइम पे मैनेजमेंट क्या करते हैं, क्या ओवर स्टेट कर देते हैं अपनी एसेट को, लाइबिलिटी को अपने जो है वो लेस कर देते हैं, और कैश पेमेंट भी जो है आपकी दिखा देते हैं गलत, टीमिंग और लीडिंग कर देते हैं, ये सब आपको बताना था। चलिए अभी देख लेते हैं। ये था mister P N chartered accountant appointed auditor. The partner of the firm asked the audit assistant to carry out the examination in debt of the payment made to the creditor, advise him about the document. तो जब आप क्रेडिटर के ये पेमेंट को चेक करेंगे तो आपको क्या डॉक्यूमेंट चेक करना रहता है। सबसे पहले तो आपका जो पेबल वाली रिसीट बनी होगी, उनकी ड्यू अमाउंट बनी होगी, उनका लेजर देखना होगा, फिर वहाँ से थर्ड पार्टी के लिए आपको कंफर्मेशन लेने के लिए डॉक्यूमेंट होगा, आपको परचेज़ देखनी पड़ेगी, और आपके जो स्टोर डिपार्टमेंट में जो परचेज़ की रिक्विजिशन हुई है, रिक्विजिशन स्लिप देखनी होगी, ये सब आपको देखना रहता है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो इसमें देख लेते हैं।
सो, ये आपका एक केस बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें क्या है कि आपको एक ऑडिटर अपॉइंट किया गया है, जिसमें आपने जब आपको आपको डिटेल्स दी गई फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, तो इसमें आपको देखने को मिल रहा है कि जो आपका ग्रॉस प्रॉफिट रेट है वो आपका फाइनेंशियली अट्ठारह उन्नीस में आठ परसेंट है और इसमें आपका ट्वेंटी परसेंट है, तो ड्रेस्टिकली इतना ग्रोथ हुई है, चेंज हुई है। तो ऐसा क्या हो सकता है, तो उससे रिलेटेड आपको ये कन्विंस करने के लिए कहा जा रहा है कि कैसे ये इंक्रीज़ हो सकता है। तो इसमें ये हो सकता है कि आपकी सेल्स बढ़ गई हो, आपकी सेल्स के अलावा आपके रिटर्न कम हो गई हो, रिटर्न जब कम हो गई होगी तो सेल्स बढ़ेगी। हो सकता है आपका जो परचेज है वो उसकी जो है कॉस्ट कम हो गई हो, आपका लेबर चार्जेस कम हो गया हो, तो इससे ग्रॉस प्रॉफिट में इफेक्ट आता है। इसी टाइप का आपको क्वेश्चन लिखना था। ये पास्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, आपने इसको आराम से कर लिया होगा। Explain the aspect to be auditor when designing and performing substantial and adequate procedure either alone or in a combined with the test of detail. तो सब्सटैंटिव ऑडिट प्रोसीजर के बारे में बताया था ऐसे थ्री थर्टी के अकॉर्डिंग। तो आपको पता है कि टेस्ट चेकिंग और सब्सटैंटिव ऑडिट प्रोसीजर यूज़ किया जाता है। तो टर्म्स ऑफ कंडीशन और ये सब नेचर, टाइमिंग और एक्सटेंट को देख के सब्सटैंटिव ऑडिट प्रोसीजर ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे से डिटेल में उसकी चेकिंग की जाती है। तो उसके बारे में बताना था as per S A three thirty. C वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो in case of audit of this has observed the auditor, the company the provided a sum 20 lakhs in the books of account as a gratuity payable to employee based on certificate based on actuary. तो यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑडिटिंग के हिसाब से बताना है कि ऑडिटर एक्सपर्ट की अगर रिक्वायरमेंट होती है तो वो क्या उसको उसमें अपने में ले सकता है कि नहीं, तो उसकी वो क्वालिफिकेशन देखेगा, उसका एक्सपीरियंस देखेगा, उसका काम करने का वो देखेगा, तब वो उसको ANALYSIS करेगा। और अगर रिपोर्ट में उसको लगेगा कि हाँ इसके कमेंट को या उसकी वैल्यूएशन को उसमें इंक्लूड करना चाहिए तो वो उसे उसमें मेंशन करेगा, अगर नहीं करना है तो उसका रीज़न बताएगा। ये सब के बारे में बताना था। सो डी वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें लीज होल्ड प्रॉपर्टी जो बैलेंस शीट में दिखा रहा है उसको कैसे वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के लिए आपके पास लीज होल्ड प्रॉपर्टी का एग्रीमेंट होगा, एग्रीमेंट के साथ फिर उसकी कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे उसकी पेमेंट हो रही होगी, कैसे उसकी बेसिस पे पेमेंट हो रही है, इस पर डेप्रिसिएशन क्या चार्ज हो रहा है, किस होल्ड पे आपने इसको लिया हुआ है, वहाँ पे साइट विजिट करना रहता है। ये सबसे रिलेटेड क्वेश्चन था, ईजी क्वेश्चन था। चलिए वाला देख लेते हैं। सो, आपको ऑडिट कमेटी का कॉन्स्टिट्यूशन बताना था, पेड अप शेयर कैपिटल इतनी दी थी, टर्नओवर इतनी दी थी, आउटस्टैंडिंग लोन लाइबिलिटी इतनी दी हुई थी। तो आपको ये पूछ रहा था कि ऑडिट कमेटी के लिए उसमें क्या होना चाहिए। तो आपको ऑडिट कमेटी के हिसाब से जो क्राइटेरिया था, जो लिमिट दी हुई है, उस हिसाब से देखना था कि क्या ये एप्लीकेबल होगा कि नहीं। और ये भी आपको चेक करना चाहिए कि X Y Z limited company है, तो इसको आपने कर लिया होगा। बी क्वेश्चन था आपका, आपका I think S से रिलेटेड था। चलिए देख लेते हैं फ्रेंड्स। सी वाला जो है आपका था एम्फेसिस ऑफ मेटा पैराग्राफ, तो one of the most important question है एम्फेसिस ऑफ मेटा पैराग्राफ का ये क्वेश्चन है। इसमें आपको सर्कमस्टेंसेस बताने थे कि कब की कंसिडर किया जाता है, हमेशा क्वेश्चन ही पूछता है। और अपॉइंटमेंट ऑडिटर की जो होती है वो कैसे होती है, जो रिटायरिंग ऑडिटर उससे रिलेटेड क्वेश्चन था, ये भी बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है, कब किया जा सकता है इसके बारे में बताना था। और हाई परचेज के ट्रांजेक्शन में आपको ये चेक करना रहता है कि जब आप वेरीफाई करते हैं कि क्या क्या चेक करना रहता है, तो उसमें यह है कि आपका हायर परचेज का एग्रीमेंट क्या है, उसमें टर्म्स ऑफ कंडीशन क्या है, पेमेंट कैसे बेसिस पे हो रही है, कहीं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का इन्वॉल्वमेंट तो नहीं है, कोई लोन सैंक्शन तो नहीं है, उसमें इंश्योरेंस हुआ है कि नहीं, गारंटी रिसीव हुई है कि नहीं, एल सी है कि नहीं, ये सब चेक करना रहता है। होटल होटल की एक ऑडिट थी। होटल जो हम लोग ऑडिट किया करते थे, हाँ, होटल की मैंने थ्री स्टार फोर स्टार की ऑडिट की हुई है, इवन बार की की है। तो उसमें क्या रहता था कि जो उनके स्टॉक्स रहते थे वो टू टाइप्स के स्टॉक रहते थे, क्योंकि होटल्स में क्या होता है कि एक फूड वाले रहते हैं और एक होते हैं जो फूड को बनाने के लिए मटेरियल यूज़ किए जाते हैं। तो एक एक्सपायर्ड होते थे, एक पेरिशेबल नेचर के होते थे, एक नॉन पेरिशेबल नेचर के होते थे, एक लॉन्ग लास्टिंग होते थे। तो उनकी कॉस्टिंग और उनकी जो ट्रीटमेंट करनी रहती थी वो रिक्विजिशन रजिस्टर में, परचेज रजिस्टर में उसकी एंट्री होती थी। तो उससे रिलेटेड इसमें क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कैसे आप वेरीफाई करेंगे। तो आपको परचेज रजिस्टर देखना है, कौन से आइटम्स आपके पेरिशेबल है, नॉन पेरिशेबल है, उसके बारे में पूछना था। और उसके अलावा कितना इशू हुआ है, कितना एक्सपायर्ड हुआ है, और कोई ऐसा प्रोडक्ट तो नहीं है जो हार्मफुल होता है एक्सपायर होने के बाद उसको डिस्ट्रॉय करना, डिस्ट्रॉय करने का क्या प्रोसीजर है, और कितना उसकी कॉस्टिंग हो रही है, उसकी ओपनिंग पे हो रही है कि क्लोजिंग पे हो रही है कि एवरेज पे हो रही है, मतलब फीफो लीफो एवरेज बेसिस पे हो रही है, इस तरह के क्वेश्चन रहते थे। चलिए सी देख लेते हैं। सी में आपको सी ए जी की पावर्स को बताना था, उसकी ड्यूटीज़ क्या है वो बताना था। ईजी वे में थ्योरेटिकल पेपर था, क्वेश्चन था, कर लिया होगा आपने। लोकल बॉडी से रिलेटेड एडमिनिस्ट्रेशन का आपको बताना था कि उसकी क्या पार्ट में ऑडिटर को अंडरस्टैंड करना रहता है, इसको आपने बता लिया होगा। C I S one of the most important question है ये सी I S के टाइम पे, कि इंटरनल ऑडिट के टाइम पे क्या क्या ऑडिटर को कंसिडर करना चाहिए था फैक्टर्स को। तो आपने इसको अगर पढ़ा होगा तो आपने इसको डेफिनेटली किया होगा, क्योंकि अगर इसमें आपने अपने हिसाब से लिखा तो इसमें नंबर न मिलने का चांस नहीं है। चलिए अब और वाला देख लेते हैं, क्योंकि ये रिव्यू है, ANALYSIS है, तो मैं क्विक रिव्यू दे रहा हूँ, ना कि मैं सजेस्टेड आंसर दे रहा हूँ। सजेस्टेड आंसर आप आई सी ए से मांगिएगा। तो बाकी अगर किसी को वीडियो नहीं पसंद आ रहा है तो वो स्किप कर सकता है, जा सकता है। Auditor shall include the written communication significant deficiency in internal control. तो ये भी सिग्निफिकेंट डिफिशियंसी के बारे में इंटरनल कंट्रोल के टाइम पे बताना रहता है, उसके बारे में था। तो इसमें ये क्या था कि गोइंग कंसर्न पे था पाँच सौ सत्तर पे। ये one of the most important question है कि इसमें जब आपकी डाउट रहती है सिग्निफिकेंट की कि आपकी गोइंग कंसर्न एजम्पशन फुलफिल नहीं हो रही है, तो क्या क्या पॉइंट्स है कि क्या कहते हैं, मान लीजिए कि उन्होंने अपने प्रोडक्ट को बंद कर दिया या फिर अपनी कोई बिजनेस बंद कर दिया या फिर अपने मोस्ट ऑफ द एसेट आपकी सेल कर दी है, अपनी लाइबिलिटी को जो उन्होंने पे ऑफ नहीं किया और लोन पे पे नहीं कर रहे हैं, तो ये सब किसके डाउट क्लियर करते हैं। चलिए ये वाला देख लेते हैं, केस बेस्ड था ऐसे दो सौ बीस पे क्वालिटी कंट्रोल फॉर ऑडिट और फाइनेंशियल। तो इसमें क्या आता है कि जब आप न्यू एंगेजमेंट करते हैं न्यू क्लाइंट की, तो क्या क्वालिटी एक्सपेक्ट आप देखते हैं। क्वालिटी एक्सपेक्ट में मतलब कि उसका बिजनेस कैसा है, बिजनेस के अलावा उसके क्लाइंट कैसे हैं, उसका फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से क्या रिलेशन है, उसका कहाँ कहाँ ट्रांजेक्शन है, उसकी लोकेशन क्या है, ये सब देखना रहता है। सरप्राइज चेक क्या करना रहता है कंडक्टिंग ऑडिट, तो सरप्राइज चेक्स के बारे में बताना था कि कौन से एरियाज हैं जहाँ सरप्राइज चेक्स हैं, जैसे कैश में हो गया आपका, फूड में हो गया आपका, मेडिसिन में हो गया, जहाँ जहाँ भी इन्वेंट्री से कनेक्टेड चीज़ें होती है, कैश से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, वहाँ सरप्राइज चेक्स होते हैं। तो जैसे कि अगर आप बैंक ऑडिट करेंगे, स्टैट ऑडिट करेंगे, कॉन्करेंट ऑडिट करेंगे, तो वहाँ पे सरप्राइज चेक में कैश बेसिस को चेक किया जाता है। जो रजिस्टर में उसकी एंट्री रहती है उससे वो फाइनल जो उनकी कैश रहती है उसको मिलाया जाता है। और उसके बाद जो है एक लॉकर रूम में जाके दो वहाँ के उनके स्टाफ रहते हैं, एक पीओ रहता है, एक उसका असिस्टेंट मैनेजर रहता है, उन लोग का कीज़ रहती है, वो लोग ओपन करते हैं, उसमें जितने भी कैश रहते हैं उसको चेक करना रहता है। फिर उसकी monthly, weekly, depend upon the audit requirement और reporting requirement as per the banks guideline, वो हमको करना पड़ता है। तो इस तरह से ही था। दैट्स इट गाइस, ये क्वेश्चन था। तो आपको कैसा लगा वीडियो, बने रहिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अभी मैं और वीडियो डालने वाला हूँ, CA inter का भी मैं एडवांस ऑडिट का भी वीडियो डालने वाला हूँ। इसके पहले भी मैंने एडवांस अकाउंट्स का भी पेपर डाला हुआ है, आप वहाँ देख सकते हैं। तो ये रिव्यू है, इसमें आपको सजेस्टेड आंसर नहीं मिलेगा। जो छोटे-छोटे क्वेश्चन रहते हैं उसका मैं एक्सप्लेन करके बता सकता हूँ, लेकिन जो बड़े क्वेश्चन है उसमें तो सॉल्व करना पड़ेगा और इतना आपके पास टाइम नहीं है, आपको पेपर देखना है। तो बने रहिए इसी हिसाब और अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए। चलिए, थैंक यू सो मच।